फ्रेंड्स, तो आज के वीडियो में हम लोग डिटेल से ये snake plant के बारे में समझेंगे, इसके केयर कैसे करने हैं, इसके बेनिफिट जो है वो ये 24 आवर आपको ऑक्सीजन देता है और नासा द्वारा अप्रूव्ड है, बहुत ही हार्डी प्लांट है। तो इसको कैसे आप अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं इसके बारे में पूरा डिटेल से इस वीडियो में देखते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके वेराइटीज़ के। तो बहुत सारी वेराइटीज़ में आते हैं आप, आपको ये snake plant. एक इस तरह से दिखेगा आपको पौधा जिसके बॉर्डर जो होते हैं वो येलो होते हैं। एक पौधा आपको इस तरह से दिखेगा जो एक प्लेन होता है इस तरह के शेप में, आ, ये देखिए इस तरह से प्लेन, जिसके भी बॉर्डर येलो नहीं होते, इसके आ, दोनों शेप। तो इसका जो लुक है, जो कलर है लीफ का, वो स्नेक की तरह है, इसलिए इसको snake plant बोलते हैं। एक वेराइटीज इस तरह से छोटे वेराइटीज में आते हैं, इस तरह से डेकोरेटिव आप छोटे पॉट में, टेबल पॉट पे इस तरह से आप लगा सकते हो अपने टेबल पे इस तरह से। तो इसके बहुत सारे वेराइटीज आपको देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं इसको कैसे ग्रो कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बड़े पॉट से लेके छोटे पॉट तक में मैं इसको बहुत सक्सेसफुली ग्रो कर चुका हूँ। एक और मैं दिखाता हूँ आपको, अपना छोटा सा यहाँ है जी। तो इवन आप मैं अपने हाथ पे लेके दिखाता हूँ, इतने छोटे से पॉट में भी ये ग्रो होता है और टेबल डेकोरेशन के लिए भी बहुत अच्छा है। तो किसी भी साइज़ के पॉट में आप इसको ग्रो कर सकते हैं। इसके पॉट की साइज़ देखिए और इसमें भी देखिए कितना अच्छा ग्रो कर रहा है। तो पॉट साइज़ आप कैसा भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं सॉइल, मिट्टी की बात करूं तो आप नॉर्मल कोई भी एक गार्डन सॉइल भी लेंगे ना, ये देखिए ये गार्डन सॉइल में ग्रो हुआ है और काफ़ी अच्छा ग्रो करा है। ये कंटिन्यू मेरा पौधा धूप में रहता है इसलिए काफ़ी घना हो गया है। तो गार्डन सॉइल मतलब किसी भी तरह की मिट्टी में, यहाँ अगर इस मिट्टी को आप देखेंगे तो ये थोड़ा सा कोकोपिट और सैंड के साथ ग्रो किया हुआ है। देखिए बहुत सारे नए छोटे-छोटे अभी प्लांट इसके अंदर आ रहे हैं। तो आप एक प्लांट से कई पौधे को ग्रो कर सकते हो। तो कोई भी गार्डन सॉइल लीजिए, या अगर आपके पास गार्डन सॉइल है तो उसके अंदर आप चाहे तो 50% सैंड मिला दीजिए और इसको ग्रो करिए। दूसरा, इसको धूप की रिक्वायरमेंट कितनी है। ये आपका बिल्कुल आ, बिना धूप का भी चल जाता है। आप इसको धूप में रखेंगे तब भी ये चलेगा, लेकिन बहुत हार्ड धूप में रखेंगे, जैसे अभी गर्मी के सीजन देखिए लीफ इसके थोड़े जल गए मेरे, क्योंकि ये मेरे छत पे था, मैं अभी वीडियो बनाने के लिए इसको नीचे लेके आया हूँ। तो बहुत ज़्यादा तेज़ धूप में रखेंगे, घना घना तो काफ़ी होगा, ग्रो भी होगा, लेकिन साथ में थोड़े पत्तियाँ इसके जलते भी है। लेकिन हार्ड प्लांट होता है, जैसे ही थोड़ा सा मौसम रेनी सीजन आएगा ये फिर से अपने आप को रिकवर कर लेगा। आप सेमी शैडो में भी लगा सकते हैं। मेरा ये पौधा शैडो में लगा हुआ था, ये मैं अपने टेबल पे रखता हूँ। तो अगर विंडो लाइट भी इसको दिन के अगर 2 घंटे भी विंडो लाइट, खिड़की से छन के आने वाली जो डे लाइट है वो मिलनी चाहिए। आप पूरा अंधेरे में रख देंगे ना, पूरे अंधेरे में रखेंगे, बहुत सारे वीडियोज आपको मिलेंगे जहाँ पे पूरा अंधेरे में भी, मतलब जहाँ पे विंडो लाइट, अंधेरा ही मतलब सनलाइट या विंडो लाइट नहीं आता है दिन का, तो वहाँ रखेंगे तो पौधे पत्तियाँ आपका ना कुछ इस तरह से बहुत लूज हो जाएंगे, वो खिले खिले नहीं होंगे और पौधा उतना अच्छा सो नहीं करेगा। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिए जब भी इंडोर प्लांट की बात की जाती है तो इंडोर प्लांट का मतलब ये नहीं होता कि आप उसको एकदम शैडो में लगा दें, उसको एटलीस्ट विंडो लाइट तो मिलना चाहिए, खिड़की से छन के आने वाली लाइट मिलना चाहिए। तो अगर आप नॉर्मल विंडो लाइट भी अगर देंगे तो आपका पौधा बहुत अच्छा ग्रो करेगा। हाँ, अगर आपने इंडोर लगाया हुआ है तो मैं ये रिकमेंड करूँगा कि हफ्ते में एक दो बार ही सही, एक दो घंटे के लिए भी डायरेक्ट सनलाइट में इसको रखिए अगर आप अच्छी ग्रोथ चाहते हैं। जैसा ये देखिए सारे इंडोर प्लांट हैं मेरे घर के अंदर रखते हैं, बट वीक में एक दिन या दो दिन मैं इसको डायरेक्ट सनलाइट में रखता हूँ ताकि इसकी हेल्थ अच्छी रहे, बहुत अच्छा ग्रीनिश लुक दे। तो ये तो हो गई इसको लाइट कितनी चाहिए। अब बात करते हैं इसको पानी कितनी चाहिए। अगर आपने इंडोर रखा हुआ है तो वीक में दो बार पानी दीजिए। बहुत गर्मी का सीज़न है, बहुत ज़्यादा अगर ऊपर की लेयर आपको पूरा ड्राई दिखे तो आप वीक में तीन दिन पानी दीजिए। इस पौधे को रोज़ पानी की ज़रूरत नहीं है, ओवर वाटरिंग में यह पौधा आपका ख़राब हो सकता है। तो इंडोर रखें तो वीक में दो या तीन दिन पानी दीजिए। अगर आउटडोर रखा है आपने तो अगर आप बहुत ज़्यादा गर्मी का सीज़न है डेली वाटरिंग करिए। अदरवाइज अगर बरसात है तो वहाँ तो पानी की ज़रूरत नहीं है, मतलब अल्टरनेट डे। अगर डायरेक्ट धूप में रखा है तो गर्मी के सीज़न में डेली वाटर करिए, अल्टरनेट डे भी करेंगे तो पौधा आपका काफ़ी चल जाएगा। अब बात करते हैं इसके फर्टिलाइज़र्स की। फर्टिलाइज़र में आप चाहें तो महीने में एक बार, इसको कोई फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। यकीन मानिए अगर आप कोई भी फर्टिलाइज़र नहीं देंगे, सिर्फ पानी और मिट्टी से ये पौधा काफ़ी अच्छा ग्रो करता है। लेकिन फिर भी बहुत अच्छा और घना लुक के लिए आपको महीने में एक बार एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट, इसके अलावा कोई भी फर्टिलाइज़र इसको मत दीजिए। वर्मी कंपोस्ट बस इसके अंदर एक मुट्ठी डाल दीजिए, आपका पौधा काफ़ी अच्छा चलेगा। इसको बहुत ही लेस केयरिंग पौधा है, बहुत हार्डी प्लांट भी बोला जाता है। अब बात करते हैं इसको आप और कैसे कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो एक तो नर्सरी से आप पूरा का पूरा प्लांट ला सकते हैं। दूसरा, अगर आपको किसी फ्रेंड के यहाँ अगर ये लीफ मिल जाए, पूरा एक लीफ अगर ले लीजिए, इस तरह के पूरा लीफ को लेके और छोटे-छोटे कटिंग करके मिट्टी के अंदर अगर डाल देंगे, जैसे ये पौधा को, तो लीफ को कट करके मिट्टी के अंदर डाल देंगे और छाँव में, शैडो में हल्का मॉइस्ट करते रहें तो 10 दिन के अंदर वो पौधा आपका एक नया रूट के साथ ग्रो हो जाएगा। अगर आपने कोई एक पौधा लगाया है, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, तो पौधे से भी कई पौधे आते हैं। देखिए अब ये मेरा एक बहुत ही खूबसूरत सा छोटा सा पौधा है, इसके पीछे देखिए ये दो नए पौधे आ रहे हैं। तो जैसे ही छः महीना या साल भर पौधे का होता है ना, तो एक ही पौधे से कई पौधे आएंगे। तो इसको मैं थोड़े दिन के बाद क्या करूँगा ना, इसके अंदर और भी देखिए इधर, मतलब इस एक पौधे के अंदर आप देख सकते हैं मेरे चार छोटे-छोटे प्लांट साइड से ग्रो हो गए। तो मैं कुछ दिन के बाद क्या करूँगा, इसको पॉट से पूरा निकालूंगा और वो वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगा और इसको सेपरेट करके अलग-अलग इस तरह से, ये भी मैंने ऐसे ही ग्रो किया हुआ है, एक इसी पौधे से इस पौधे को ग्रो किया था। हर सीज़न आपको तीन चार पौधे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये रहा एक कंप्लीट केयर टिप्स आपको snake plant के बारे में। बहुत ही खूबसूरत लेस केयर पौधा होता है, एयर फ्रेशनर या इंडोर में आपको एयर को प्यूरिफाई करता है। तो इस पौधे को आपके घर में, ऑफिस के अंदर होने चाहिए। तीन चार पौधे लाइए, अलग-अलग वैरायटी, अलग-अलग शेप और साइज के लगाइए। अब लास्ट पे मैं सबसे यूनिक चीज़ दिखाता हूँ। जनरली snake plant में फ्लावर नहीं होता है, बट आप देखिए ये मेरा बहुत दो साल पुराना पौधे है, इसके अंदर फ्लावरिंग हुई है जो बहुत रेयर है, आपको काफ़ी रेयर देखने को मिलेगा snake plant के अंदर फ्लावरिंग। तो इस तरह से snake plant का फ्लावरिंग होता है। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। ये मेरा balcony garden रहा, आ, कुछ और टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.